एक आदमी जिसका हाट फेल हो गया था उससे ट्रांस्प्रांट की जरूरत थी एक एकसिडन्ट की वज़े से उसे हाट मिल जाता है अब जिस आदमी का एकसिडन्ट हुआ था उसके वाइप में वो इंटरस्टेड हो जाता है इसी के पैरलल में जिस आदमी की वज़े से एकस जरूर कर दीजेगा बिना गज़िदरी के एक्स्पनेशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होने पर एक फैमिली हमसे इंट्रोडेस होती है मदर का नाम है क्रिस्टीना क्रिस्टीना अपने ग्रूप से कह रही थी उसे पहले ड्रूप की बहुत जादा आदत थी पर अप अपने पार्टनर के लिए बहुत ही थैंक्फूल है इसे के पैरलल में उसका हजबंड जिसका नाम है माइकल या अपनी बेटियों के साथ हैंग आउट कर रहा था अगली सीन में हमारा और एक में गारिक्टर हमसे इंट्रोडेस होता है इसका नाम में जैक जैक एक ट्रांस पॉल का हार्ट फेल हो चुका है उसे जल से जल ट्रांस्प्रांट की जरुवत है पॉल के एक वाइफ है जिसका नाम है मैरी पॉल को शायर ट्रांस्प्रांट के लिए हार्ट नहीं मिलेगा तो मैरी इस बास से बहुत ही हार्ट ब्रोकन थी वो इसके साथ पूरी लाइफ पिताना चाहती थी, अपनी फैमिली बढ़ाना चाहती थी, अब पॉल इस हालत से है, तो डॉक्टर से बुछती है, क्या आर्टिफिशल हो प्रेगनेंट हो सकती है, डॉक्टर ने मेरी की हिस्ट्री ली, तो उसका पहले आपोर्शन हो चुका था, डॉक्टर कहते हैं, हमें पहले तुम पर ऑपरेशन करना पड़ेगा, इसके बाद हमें कर सकते हैं, जिस तरीके की पॉल की कंडिशन है, इस कंडिशन में उसे स्मोकिंग नहीं करना चाहिए, पर फिर भी उस स्मोकिंग कर रहा था, उसकी वाइफ इस बात से बहुत गुछसा हो जाती है, अगली सीन उसी की वज़े से हुई थी, जैक फिर डिसपोइंटेड होकर वहाँ से चला जाता है, वो घर पर आया और उसका मोड भूट ही खराब था, घर पर उसकी वाइफ उसका एक बेटा और एक बेटी है, उसका बेटा उसकी बेटी को मार रहा था, डॉक्टर जिल्ला कर करती है, वो कहता है, गांधी जी ने कहा था, कि अगर एक गाल पर कोई मार रहे तो दुसरा गाल आगी करना चाहिए, वो जबरतर से अपने बेटे को, उसकी डॉक्टर को मारने के लिए गयता है, उसकी वज़े से घर में सब लोग बहुत डर गए थे, इसके बाद नेक सेन में, पर बहुत गुसा होगे, कहती है, मैं हमेशा तुमारा खैल नहीं रख सकती, पॉल उसे मनाने के लिए उसके पास आया, उसे किस करने लगता है, आज पॉल उसके साथ इंटिमेट होना चाहता था, पर मैरी उसे मना करती है, कहती है, तुमारी सैंपल की मुझे जरूरत है, यानि कि artificial हो प्रेइनर्ट होना चाहती है, इस वाज़े से पॉल को हस्पिटल में जाकर सैंपल देने पड़ेंगे, पॉल यह नहीं करना चाहता था, पर मैरी के लिए हो मान जाता है, आज रात क्रिश्टिना जब घर पर आये तो उसे कॉल आता है, कि उसके हस्बन और उसक तुम जिन्दा ना रहो, क्या फिर भी तुमें करना चाहते हो, पॉल यह सिर्फ मैरी के लिए करना चाहता था, नेक से नहीं देखते हैं कि जैक बहुत ही शौक में वैसे ही घर पर आता है, वो गाड़ी से निकल नहीं रहा था तो उसकी वाइफ उसे देखने के लिए बाह क्या नहीं, इस सब उसने इंक्वाइरी कर ली, किसी को भी जैक के बारे में पता नहीं था, हम ऑस्पिटल में देखते हैं कि जब क्रिस्टिन आ वहाँ पर पहुचिये, तो डॉक्टरों से बात करते हैं, उसकी दोनों डॉक्टर्स की डेथ हो चुकी थी, और उसका हजबन क्रिटिकल कंडिशन में था, उसके ब्रेन में बहुत सारी ब्लीडिंग हो गई थी, इसके बाद एक दो दिन गुजर चुके थे, क्रिस्टिना का हजबन ये रिस्पॉंसिव नहीं था, डॉक्टरों से कहते हैं, तुम्हारा हजबन ब्रेन डेड है, हम उसके लिए कुछ भ उसको ऑपरेशन सक्सेस्फुल हो जाता है, उसे हार्ट मिला, इसके लिए बहुत ही थैंक्फुल था, वो कहता है कि मैं डोनर की फैमिली से बात करना चाहता हो, डॉक्टर कहते हैं, तुम इस तरीके से उनसे बात नहीं कर सकते हैं, तुम ने थैंक्यू नोट दे सकते हो, पॉल किसी की भी मानने वालों मैंसे नहीं था, उसने डोनर की फैमिली को जानने के लिए एक प्राइवेट डिटेक्टू को हायर कर लिया, उसे उसे क्रिस्टिना के बारे में पता चाहता है, उसके लिए उसे बहुत बुरा लगा, क्रिस्टिना क्या करती हो, कहा जाती है, इस सब के वारे में उसे पता था एक दिन क्रिस्टिना जो स्विमिंग करने के लिए आए हुई थी तो उसे अप्रोच करता है वह उसे भुशता है किया तुम्हारे शोल्ड़र पर ज़रा चोट आई थी तुम स्विमिंग करते करते ज़रा लीम कर दियो उसे better swim करने के लिए उसने ज़रा guide कर दिया वो lunch कर रही थी तो Paul उसे वोचता है किया मैं भी तुम्हें जॉइन कर सकता हूँ क्रिश्टिना इसमें interested नहीं थी पॉल यहाँ से जा रहा था पर फिर से वापस आता है कहता है आके लिए खाना kidney के लिए अच्छा नहीं होता क्रिश्टिना थोड़ा सा इस पर हसती है पर फिर भी वो interested नहीं थी अपने husband के जाने के बाद वो बहुत ज़्याद आई वो पहले जिससे drugs buy करती थी उसे वो फिर से call लगाती है पर एक second में अपना mind उसने change कर दिया next scene में हम देखते हैं कि पुलीस को अभी भी जैक के बारे में कुछ भी पता नहीं था पर वो बहुत ही जादा guilty में हसुस करता है अपनी wife से कहता है कि मुझे अपने आपको पुलीस के हवाले कर देना चाहिए उसकी wife कहती कि प्लीस ऐसा कुछ भी मत करो तुमारे बारे में किसी को भी कुछ भी नहीं पता और तुमारी actual duty हमारे पास है मुझे तुमारे बच्चों को तुमारी बहुत जरूरत है पॉल के transplant के बाद मेरी बहुत ही खुश थी उसने अपने सब friends को invite करकर एक party रखी इस party में वो announce करती है कि baby के लिए हम try करने वाले सब उनके लिए बहुत ही excited थे रात में Paul ने मेरी से बात की कहा कि अब baby के लिए हमें जरा सोचना पड़ेगा एक बड़ा decision है जैक बहुत ही जादा guilty महसुस कर रहा था उसकी wife के समझाने के बावजूद वो अपने आपको police में दे देता है क्रिस्टिना के husband के memorial बर बहुत सारे लोग आए हुए थे यहाँ बर क्रिस्टिना के friend को जैक के बारे में पता था उसकी friend उसे समझाती है कि तुम्हें जैक पर charges प्रेस करने चाहिए क्रिस्टिना ऐसा कुछ भी करना नहीं चाहती थी उसकी friend ने उसे force किया तो रोने लग जाती है कहती है मेरा कुछ भी करने से मेरा husband, मेरी daughters इव वापस निया आएंगे वे सब करने का point क्या है अगले दिन पॉल और मेरी ये डॉक्टर के पास आये थे पॉल डॉक्टर से बुछता है मेरी के pregnant होने की chances क्या है डॉक्टर कहती कि पहले उसका abortion हुआ था तो इस बार उसके chances बहुत ही कम है पर पॉल को abortion के बारे में कुछ भी पता नहीं है मेरी ने उससे बात छुपाए तो इससे वो बहुत जादो गुस्ता हो जाता है उसने मेरी से कहा कि बहुत सालों से हमारी वीच में कुछ भी नहीं था हम अब ये नाटक नहीं कर सकते एक्चॉल में मेरी पॉल की condition देखकर फिर से उसके पास आई थी वो गहती कि तुम्हारे लिए दूसरा कोई भी नहीं आता पॉल कहता है कि तुम अकिली थी इसलिए आई ये बात सुनकर मैरी रोने लग जाती है पॉल को भी बुरा लगा उसे गले लगा लेता है नेकसीन में हम जैक को जेल में देखते है उसका रेवरेंड उसे मिलने के लिए आया हुआ था पर अब वो गॉड पर बिलीव करता है या नहीं इसे वो क्वेस्चन कर रहा था उसे लगता है कि अगर गॉड सच्मूश में होता है तो उसके हाथों महसुम लोगों की डेथ नहीं होती जैक ने फिर ब्रीजर में सुसाइड करने का भी ट्राइक किया पर वो फेल हो जाता है एक रात क्रिश्चिना बहुत ही डिस्टरब थी वो एक गलब में गई और वहाँ अपने लिए ड्रग्स बाय कर लेती है जैक उसके बारे में और भी जानना चाता था तो उसका पीछा करते करते वो भी यहाँ आया हुआ था क्रिश्चिना बार में बहुत जादा ड्रंग हो गए वो बाहर आकर अपनी गाड़ी भी चला नहीं सकती थी उसने गाड़ी को थोड़ा सा ठोक दिया उसे समालने के लिए बॉल भी उसके पास आता है बार डेनर उसे इस तरीके से ड्राइव नहीं करने दे सकता था तो पॉल ने क्रिश्चिना से चावी लिए कहा मैं तुम्हारा फ्रेंड हूँ मैं तुम्हें घर पर छोड़ देता हूँ उसने उसे घर पर छोड़ा गाड़ी में ही सुला कर वो भाहाँ से चला जाता है नेक्सिन में जैक से मिलने के लिए उसकी वाइफ आई हुई थी वो कहती है हम दुमारे लिए कोर्ट में लड़ रहे है तुमने जान बुझ कर नहीं किया था ये कितना भी एक्सपेंस हो उससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता इसके बाद एक वीक चला कया था क्रिस्टिन अपने स्विमिंग लेशन पर थी तो पॉल फिर से उसके पास आता है बारिश की वज़े से वो बाहर टैक्सी का वेट कर रही थी तो पॉल कहता है मैं तुम्हें घर तक लिफ्ट दे सकता हूँ उसे मना करती है पॉल कहता है एक वीक पहले बार से घर तक मैंने तुम्हें लिफ्ट दी थी कृस्टिन अभी फिर इसके लिए मान गी उसे पुछता है क्या तुम मेरे साथ लंच करना चाहती हो वो गहता है कि वेसे भी तुम लंच करने ही वाली हो और अकेले खाना ये किड्नियों के लिए अच्छा नहीं होता इस बार वो फेसे हसकर इसके लिए मान जाती है पॉल जब घर जा रहा था तो अचानक से उसे उल्टी आने लग जाती है इसके बारे में उसने डॉक्टर से कंसल्ट किया उस पर थोड़े टेस्ट हुए और डॉक्टर ने उसे बता है तुम्हारा हार्ट अब मैस नहीं कर पाया अगर पॉल ने इस बात को निगलेट कर दिया तो कुछ दिनों में उसकी डेथ हो सकती है डॉक्टर कहते है तुम अब हॉस्पिटल में एड्मिट हो जाओ हम तुम्हारे लिए फिर से और एक हार्ट ढूंडेंगे पॉल को पता था कि अब उसे फिर से हार्ट नहीं मिलने वाला वो डॉक्टर को हस्पिटल में रहने से मना कर देता है अगर उसे मरना ही है तो अपना फ्रीडम एंजॉय करकर उमरीगा इसके बाद नेक सीन में जैक की वाइफ ने उसे जेल से चुड़ा लिया है जैक ही नहीं चाहता था वो अपनी गलतियों के सजा भूगतना चाहता है वो जब घर पर आया तो उसके बच्चे उसे गले लगा लेते है अब उसे फिर से फैमिली के पास वापस आकर अच्छा लग रहा था इसके बाद नेक सीन में हम क्रिस्टिना और पॉल की डेट देखते है पॉल एक्चुल में एक मैथमेटिशन है क्रिस्टिना को समझा रहा था इन नंबर से हम बहुत सारी चीज़े प्रिडिक कर सकते है नंबर से हमें बताते हैं कि दो लोगों का एक टाइम पर एक जगा पर मिलना इसकी पॉसिबिलिटी बहुत ही कम होती है हमारे मिलने की बीचे बहुत सारे रिजन हो सकते है क्रिस्टिना को भी उसकी बाते अच्छी लगी आज क्योंकी डेट अच्छी गई थी क्रिस्टिना ने उसे अपने घर में इन्वाइट किया घर में पॉल ने क्रिस्टिना की फैमिली की सारी फोटोस देखी अचानक से उसे फिर से हार्ट की तकलिफ होने लग जाती है वो यहाँ से जाने लगता है पर उसने क्रिस्टिना से का मैं तुम्हें बहुत जादा लाइक करता हूँ पिछले बहुत टाइम में मैंने इतना किसी को भी लाइक नहीं किया क्रिश्टिन उसे जूट कह देती है कि मैं मैरिड हूँ पॉल फिर वहाँ से चला गया रात में पाइफ के साथ था और अचानक से रोने लग जाता है वो गहता है कि जब मैंने उस आदमें को हिट किया उसकी डॉटर मुझे देख रही थी जैसे को मुझे से हेल्फ मांग रही हो और मैं वहाँ से चला गया शायद मैं उसे बचा सकता था एक गिल्ट उसे खाये जा रही थी एक दिन वो अपने बच्चों के साथ था उसकी डॉटरों से कहती है स्कूल में मुझे बताय जा रहा था तुमने एक फैमिली को मार दिया है कैस सच है जैक का वेटा कहता है कि उसने उन्हें मार दिया इस बात से जैक को बहुत जादा गिल्टी लगा वो फिर डारेक्ली घर छोड़कर चला जाता है एक रात क्रिस्टिना पॉल को कॉल करती है उसने उसे मिलने के लिए बुलाया ये बात मैरी ने नोटिस की और पॉल पर बहुत जादा कुस्सा हो जाती है वो कहती है कि मुझे लगा तुम बदल चुके होंगे पॉल कहता है कि हम दोनों नहीं बदले हैं वो क्रिस्टिना के पास आया उसे कहती है तुम मुझे इसे कैसे बता सकते हो कि तुम मुझे लाइक करते हो मेरे लाइफ में क्या चल रहा था इसके बारे में तुम्हें कुछ भी नहीं बता उसे सब कुछ बता देती है पॉल ने उसे गले लगा लिया फिर दोनों किस करने लगते है क्रिश्चिना उसके साथ इंटिमेट होने वाली थी पर पॉल उसे रोक लेता है कहता है तुमारे हस्बन का हार्ट मुझे ही मिला है हमारे बीच कुछ भी हो इसके पहले में तुम्हें बताना चाहता था क्रिश्चिना इस बात से बहुत ज़्यादा गुसा होके कहती कि तुम्हें हाग कर क्या रहे थे उसे मार मार कर घर से बाहर निकाल देती है पॉल रात बर गर के बाहर इक गाड़ी में ही सोक है क्रिश्चिना सुबा होने पर इस नोटिस करती है उसके पास हुआई क्रिश्चिना कहती कि तुमने इस सब किया क्यो पॉल कहता है तुम्हारे हस्बन ने मेरी जान बच जाई जब मुझे तुम्हारे बारे में पता चला तो बहुत बुरा लगा था मुझे किसी ना किसी तरीके से तुम्हें थैंक्यू कहना था जब मैंने तुम्हें देखा तो मैं तुमसे दूर नहीं रह पाया क्रिश्चिना रोने लग गए पॉल उसे सहारा देता है ये दोनों फिर इंटिमेट हो गए एक दू दिनों बाद जब पॉल खर पर आया तो मैरी यहाँ से निकल रही थी वो बुशता है कि तुम क्या कर रही हो वो गहती कि मेरा ओपरेशन होगा तुम्हारे बच्चे की मैं मा बनूंगे और इसके बाद मैं तुम्हारे लाइब से चली जाओंगी नेक सिन में हम क्रिश्चिना को देखते है कि वो एक्सिरेंट के बारे में और भी इंफॉर्मेशन निकाल रही थी उसे बता चला कि जैग अब जेल में नहीं है वो इस बात से बहुत जादा डिस्टरब होके वो ड्रक्स करने लगती है ये बात पॉल ने देखी और उसे समझाने की कोशिश करता है कि ये सब बहुत ही गलत है क्रिश्टिना उसे कहती है कि जब जैग ने मेरी डॉर्टर को हिट किया तब उस समय वो जिन्दा थी समय अगर वो रूख जाता उसे होस्पिडल में लेकर जाता तो अभी भी वो जिन्दा होती वो ऐसे ही चला गया वो अभी भी जिन्दा है उसे मारना चाहती है वो पॉल को कहती है अगर तुम मुझे हेल्प करना चाहती हो तो उसे मारने के लिए हेल्प करो उसने उसे भी कन्विंस कर लिया इसके बाद पॉल अपने डिरिक्टी उसी मिला जैक कहा है इसके वो लोकेशन ले लेता है उसने उसे एक गन भी बाय कर ली इसके बाद वो जैक जहाँ पर रुका था उस मॉटिल पर आया उस पर उसने गन लग गए कहता है कि डिजर्ट में चलो उसने उसे नीज पर बेटने के लिए कहा उसे मारने वाला था पर एक काम वो करनी पाता वो कहता है कि अब यहाँ से जितना दूर हो सके उतना दूर तुम से ले जा फिरसे मुझे तुम दिखने नहीं चाहिए पॉल की हलत अब और भी जादा बिगडने लग गई थी थोड़े दिनों में उसकी डेथ हो जाएगी रात में उसके और क्रिष्टिना के पास जैक आया उसे कहता है कि तुम मुझे मारना चाहते थे प्लीज इस काम को कम्प्लीट कर दो वो खुद गेल्ड में अब जी नहीं पा रहा उसे मारने के लिए फोर्स करता है जैक और उसमें fight हो गए इस fight में क्रिष्टिना जैक को मारने लग जाती है उसे जान से मार देती तब ही पॉल ने गन लेकर अपने आपको शूट कर दिया क्रिष्टिना अगर जैक को मार देती तो उसके लाईव भी बरबाद हो जाती है यह पौल नहीं जाता था इसलिए उसे कृषिचिना को रोकने के लिए खुद को गोली मार ली वो फिर जैक की हप लेकर पॉल को हस्पिटल में लेकर आती है पाल को बलड की जरोय थी कृषिचना उसे डोनेट कर सकती है उस पर पॉल की डेथ होगी पर क्रिस्टिना को उसने जीने का सहरा दे दिया है वो पहले अपने डॉटर के रूम में भी जा नहीं सकती थी पर मूवी के लास सीन में वो अपने डॉटर के रूम में उसकी सारी चीज़े देख रही थी वो अपनी life को लेकर फिर से hopeful है हम जैक को फिर से उसकी family के बास लोटता हो देख सकते है उसके wife को बहुत अच्छा लगा Paul movie के last में मरते होए हमसे कहता है जब हमारी date होती है तो हमारी body से 21 grams ये weight कम हो जाता है ये human soul के बारे में वो बात कर रहा था वो पहले खुद wonder करता था कि Spain का reason क्या है पर वो realize करता है कि life में चीज़े कितने भी भुरी क्यों न हो पर फिर भी हम positive चीज़ को देख सकते है हमारे हाथ में आने वाली जो खुशी है इसके लिए हम जी सकते है इसे एक positive message के साथ ये movie end हो जाती है अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इसे like कर दीज़ेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आधा रहता हूँ तो प्लीज इस channel को subscribe कर दीज़े और bell notification icon दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक new movie के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिए